दोस्तों, आपका स्वागत है jio academy में। Rac ki date सभी सब्जेक्ट की आ गई है। बरकतउल्ला यूनिवर्सिटी के साइट में भी जा कर के देख सकते हैं या कि फिर jio academy channel पे भी देख सकते हैं। और एक बात जो बहुत बड़ी गड़बड़ी करी है बरकतउल्ला यूनिवर्सिटी ने, कि कहीं भी कोई सब्जेक्ट का मेंशन नहीं करा। जैसे फैकल्टी ऑफ आर्ट में ही उन्होंने होम साइंस का भी डाल दिया है और इवन लाइफ साइंस का भी अपलोड कर दिया है। मतलब कोई सेपरेट नहीं बनाया है, जब ग्रुप ही बने हुए हैं faculty of art, faculty of home science और फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंस, तो इनको एक साथ मर्ज करके क्यों डालना था? अलग-अलग अपलोड करते ना, लेकिन नहीं, अपलोड नहीं करा, एक ही साथ अपलोड कर दिया मर्ज करके। और इवन फ्रंट पे जो दिखता है नोटिफिकेशन में कि इसकी लिस्ट है, उसमें भी मेंशन नहीं करा। तो आप ये सोचो कि कितनी बड़ी एक तरह से ये है गड़बड़ी कह सकते हैं कि बच्चा परेशान हो। और क्योंकि यदि मुझे वीडियो नहीं बनाना होता तो मैं क्यों ओपन करती फैकल्टी ऑफ आर्ट, और उसमें ना तो मुझे फिर ना आ, फिर मुझे होम साइंस का भी दिख गया, फिर लाइफ साइंस का भी दिख गया, इसलिए वीडियो बना दिया मैंने। एक बात और, साइंस वालों को तो मिलता ही नहीं कि वो लिस्ट जो है वो मिलती नहीं, क्योंकि रिवाइज मैनेजमेंट वाले में है साइंस वालों की। बहुत सारे लोग परेशान हो रहे हैं। अभी मैंने jio academy में, में भी देखा कि कुछ लोगों को बायोटेक का नहीं मिल पा रहा है, लेकिन बायोटेक की लिस्ट बहुत पहले भी आ चुकी थी, लेकिन कहीं मेंशन नहीं है कि फैकल्टी ऑफ साइंस वालों के लिए है ये। मतलब कहीं से कुछ भी इन लोगों ने वो कर दिया है, अपलोड कर दिया है, और बच्चा परेशान होते रहे। बस इनका उद्देश्य यही है, और जो कि बहुत गलत है। जो भी करो सिस्टमेटिक करो, नहीं करना चाहते तो मत करवाओ पीएचडी। और, और क्योंकि बच्चा जो है अपना रिवाइज मैनेजमेंट, मैनेजमेंट वाला बच्चा सिर्फ मैनेजमेंट सब्जेक्ट वाला दिखेगा ना, ऐसा नहीं है कि साइंस वाला भी देखेगा, आर्ट वाला भी देखेगा। यदि ओपन नहीं करेगा तो बेचारा तो वो Rac के लिए वो हो गया, चूक गया है ना। इसलिए आप लोग जो है कॉल पे बात करो और बोलो कि ये तरीका बहुत गलत है, है ना, कि आप नोटिफिकेशन में कुछ और लिखते हैं, अंदर पीडीएफ के अंदर कुछ और रहता है। जैसे अब जो बरकतउल्ला यूनिवर्सिटी के साइट में faculty of social science का कोई भी लिस्ट अपलोड नहीं है कि, कि कितने कैंडिडेट्स का होना है। जैसे हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, पॉलिटिकल साइंस हो गया, साइकोलॉजी हो गया, जो भी सोशल साइंस वाले सब सब्जेक्ट्स में आते हैं उनका कहीं कोई मुझे तो नोटिफिकेशन नहीं दिखा। यदि आप लोग को दिखा है तो बहुत अच्छी बात है, आप लोग को और लोगों को, को भी कन्वे कर दो। अदरवाइज़ आपको ऑफलाइन ही पता करना पड़ेगा, क्योंकि ऑफलाइन date आ चुकी है।
है ना? सभी सब्जेक्ट की है नाइनटीन से लेकर के थर्टी फ़र्स्ट मई तक। उनमें से आपका भी सब्जेक्ट मतलब आपका social faculty of social science वाले का भी इसी नाइनटीन से लेकर के थर्टी वन पर कभी भी हो कभी भी हो सकता है। और वो जो है date a chuki है, लेकिन आपको date कहाँ से मिलेगी? बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी में जा कर के मिलेगी, है ना? कोई बता रहे हैं नाइनटीन से लेकर के twenty seven, I don't know कि क्या क्लियर क्या नहीं, लेकिन मुझे नोटिफिकेशन नहीं दिखा, इस वजह से सॉरी मैं नहीं बना पाई और मुझे पता भी नहीं चलेगा। कल है date, है ना, जो कि आप लोग की Rac की date है, तो हिस्ट्री वालों की है या नहीं है, पॉलिटिकल साइंस वालों की है या नहीं, ज्योग्राफी वालों की है या नहीं, ये मुझे कुछ भी नहीं पता, क्योंकि लिस्ट नहीं आई है और मैं ऑनलाइन से ही वीडियो बनाती हूँ, ऑफलाइन तो कभी जाती ही नहीं हूँ मैं, है ना। यही है कि आप लोग कॉल करें, मेल करें, रजिस्ट्रार को मेल करें और कॉल करें इंक्वायरी नंबर पे कि ये क्या, ये क्या तरीका है, सभी सब्जेक्ट का आ गया है और हमारे सब्जेक्ट का नहीं आया और नाइनटीन को Rac है, अब क्या करें बच्चा, क्या करे? आप, आप कॉल पे बात करना इंक्वायरी नंबर पे, ठीक है, या कि फिर बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी के साइट में मतलब जाओ वहाँ, वहाँ बात करो कि आप सोशल साइंस का लिस्ट अपलोड करो, ठीक है, क्योंकि सब, सब तो अपना अपना ही देखेंगे, सब वहाँ जा कर के देख लेंगे कि कब है date, और जो लोग बहुत दूर दूर से हैं उनका तो कुछ है, पता ही नहीं है, उन, उनको तो पता ही नहीं। लेकिन मैं एक बात बता रही हूँ, सभी सब्जेक्ट की लिस्ट आ चुकी है, बस सोशल साइंस वालों की अपलोड नहीं की गई है वेबसाइट पे, है ना, और ऑफलाइन जा कर के आप देख सकते हैं अपनी date. और मैं नहीं बता पाऊँगी क्योंकि मुझे नहीं पता। चलिए अब, अब हम ये देखेंगे कि आप कैसे पता करें आपका इंटरव्यू कब होगा। जैसे साइंस वालों का कब होगा, है ना, और आर्ट वालों का कब होगा, आर्ट वालों, आर्ट वाले कैंडिडेट्स हैं उनका कब होगा, ये बताएं, क्योंकि अब लिस्ट कोई नहीं आएगी, कैंडिडेट लिस्ट तो आएगी ही नहीं, ना तो नेम मेंशन होगा ना कुछ भी मेंशन नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं कि थोड़ा पीडीएफ ओपन करेंगे, उसके अकॉर्डिंग ही देखेंगे अपन। जैसे योग वालों का, है ना, योग वालों का एक ही दिन का है, तो सभी जितने भी कैंडिडेट जो क्वालिफाई किया है सभी कैंडिडेट ट्वेंटी सेवन को मई को चले जाएंगे और इंटरव्यू दे लेंगे, ठीक है ना। योग वालों का कंप्लीट हो गया। अब हम देखेंगे एजुकेशन वालों का। एजुकेशन वालों को देख लेते हैं कि एक से लेकर के थर्टी टू मतलब रोल नंबर तक का होगा। जो भी कैंडिडेट एक से ले, एक वन से लेकर के थर्टी टू तक तक के कैंडिडेट क्वालिफाई हैं वो जो है ट्वेंटी एट को देने जाएंगे इंटरव्यू, ठीक है। और, और जिनका रोल नंबर है थर्टी थ्री से लेकर के सिक्सटी सिक्स तक वो, वो जाएंगे थर्टी मई को और थर्टी फ़र्स्ट मई को सिक्सटी सेवन से लेकर के नाइन्टी थ्री तक। आ, मतलब आप जैसे जो एग्जाम्प्टेड कैंडिडेट्स हैं वो कभी भी जा सकते हैं, है ना। जो एग्जाम्प्टेड कैंडिडेट नहीं है वो यदि चले भी गए, मतलब बाई चांस चले भी गए और उनका रोल नंबर ऐसा नहीं, मतलब रोल नंबर नहीं था इनके बीच में तो भी चले गए वो, तो आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि मैम मैं बहुत दूर से हूँ और आ, मुझे नहीं, मुझे मतलब मुझे ऐसा नहीं पता था कि कि इसी date को ही इतनी रोल नंबर वालों का होगा। आप रिक्वेस्ट कर सकते हो तो कहीं ना कहीं आपको आ, शायद चांसेस मिल जाएं उसी दिन, है ना। यदि बाई मिस्टेक आपका दूसरे दिन था या तीसरे दिन था लेकिन आप पहुंच गए पहले दिन तो मिल सकता है आपको चांस, ठीक है। आप कैंडिडेट कोई लिस्ट नहीं आएगी, याद रखना। लॉ वालों को तो पहले ही दिया गया है कि आ, कि नाम और नेम, है ना, रोल नंबर के अकॉर्डिंग, कोई दिक्कत ही नहीं है। चलिए अब क्या करना है कि हाँ, लॉ वालों में ये है, ये लॉ वालों का नहीं है शायद, हाँ लॉ वालों का ही है। इसमें आपको प्रेजेंटेशन और सिनॉप्सिस की सॉफ्ट कॉपी मेल करना है, याद रखना है सभी को, ठीक है। चलो अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट को। जैसे अब इंग्लिश वालों का देख लो, रोल नंबर वाइज है शायद ये, एक से लेकर के one thirty six, thirty seven से लेकर के सेवेंटी टू ना, date मेंशन की गई, मतलब date मेंशन है twenty three, twenty four, Hindi के लिए twenty five, twenty six and twenty seven. जैसे एक से लेकर फिफ्टी तक के बच्चे, फिफ्टी वन से लेकर के हंड्रेड नंबर ऑफ कैंडिडेट हैं इसमें क्वालिफाई फ्रॉम the entrance, इतने कैंडिडेट क्वालिफाई हैं। लेकिन आप ऐसा करना, जो रोल नंबर आपका होगा उसके अकॉर्डिंग चले जाना, या कि फिर आपको कहीं से पता चला कि कि मेरिट बेस पे हो रहा है तो आप, आप सभी सब्जेक्ट का, मतलब अपने सब्जेक्ट का रिजल्ट देख करके देख लेना कितने पास हैं और कितने नंबर में आपका नंबर आता है, उसके अकॉर्डिंग भी आप चले जा सकते हैं, क्योंकि कहीं इसमें कोई मेंशन ही नहीं किया गया है। मेरे हिसाब से मेरिट बेस पे होना चाहिए, लेकिन मेरिट बेस पे ये नहीं है, शायद रोल नंबर बेस पे है, ठीक है। चलो देख लेते हैं उर्दू। उर्दू तो एक ही दिन होगा, संस्कृत भी एक दिन होगा, फिलोसफी भी एक दिन होगा, है ना, म्यूज़िक भी एक दिन, मतलब जितने भी कैंडिडेट्स क्वालिफाई हैं वो सभी इसी दिन आ जा, आ, आ जाएंगे नाइनटीन नाइनटीन को। चलो और आगे देख लेते हैं। अब हम होम साइंस की बात करेंगे। तो होम साइंस में नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इतने स्टूडेंट्स का होगा तीस मई को, बीस स्टूडेंट्स का। बीस स्टूडेंट्स में कोई भी मेरिट बेस वाले भी हो सकते हैं। आप, आप तो ऐसा करना कि जैसे जितने भी आपको मार्क्स मिले हैं। मतलब पहले ऐसा करना, होम साइंस का पूरा रिज़ल्ट देखना और रिज़ल्ट देख लोगे तो उसके बाद ये देखना कि आपका कौन से नंबर पे आता है है ना? उसके अकॉर्डिंग भी जा सकते हो और और रोल नंबर वाइज भी जा सकते हो, ठीक है? चलो एक बात और देखनी थी। चलो ये कॉमर्स का हो गया। हाँ इसमें आपको रिज़ल्ट देखना पड़ेगा कॉमर्स में और उसके बाद आप मेरिट लिस्ट में देख लो कि कौन से नंबर पे आपका नंबर आता है, ठीक है? तो उस उस डेट को आप लोग आ जाना। यदि आप दूसरे डेट को भी आ जाते हो तो रिक्वेस्ट कर लेना कि सर जो है आप लोगों ने सिस्टमेटिक लिस्ट तैयार मतलब आ, मतलब अपलोड नहीं करी थी इसलिए मुझे पता नहीं चला। ऐसे मत बोलना सिस्टमेटिक लिस्ट नहीं थी, बोलना मुझे सिस्टमेटिक लिस्ट मिली नहीं और मुझे पता नहीं चला कि कि किस दिन आना है। तो मुझे जिस हिसाब से मुझे अपने अकॉर्डिंग मैंने वो करके मतलब अपने हिसाब से मैं आ गई, तो प्लीज़ आज आप लोग मतलब आज आप मेरी आर ए सी करा दीजिए, तो वो करा देंगे, रिक्वेस्ट कर लेना, है ना, तो कोई दिक्कत नहीं होती, ठीक है। इसी तरीके से आप ये देखिए एक्वाकल्चर, एनवायरमेंटल साइंस, इन लोगों का मतलब बहुत कम कम है और एक ही दिन का दिया गया है डेट, तो उसी दिन चले जाना। ये सब लाइफ साइंस डिपार्टमेंट में होगा, बॉटनी, माइक्रोबायोलॉजी, है ना, ये सब एक ही एक ही दिन है। और जूलॉजी में ट्वेंटी स्टूडेंट्स का ही होगा और ट्वेंटी स्टूडेंट्स का दूसरे दिन होगा। अच्छा अच्छा एक ही दिन है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना, एक ही दिन है छब्बीस, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। बायो बायोटेक बायोटेक्नोलॉजी का सत्ताईस को है, सभी जाएँगे कैंडिडेट्स। चलो ये हो गया कंप्लीट। अब क्या बचा?
मैनेजमेंट में तो नेम ही दिया हुआ है तो कोई दिक्कत ही नहीं है।
ये देखिए ऐसे दिया है, मैनेजमेंट का है नाइन नाइनटीन को। आप ने लिस्ट तो पहले ही देख ली, लिस्ट के अकॉर्डिंग हो जाएगा, मतलब कैंडिडेट लिस्ट है इसमें तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, ठीक है, जो कि मैंने पहले भी दिखा दी है। अब हम केमिस्ट्री की बात करेंगे तो केमिस्ट्री का तो एक ही दिन होगा, जियोलॉजी का भी एक दिन होगा, कंप्यूटर साइंस का भी एक दिन, स्टैटिक्स का भी एक दिन, इलेक्ट्रॉनिक्स का भी एक दिन, क्योंकि क्या है ना इस बार कैंडिडेट्स कम पास हुए हैं, इस वजह से एक एक दिन का रखा गया है इन लोगों ने, ठीक है। फिजिक्स का फिजिक्स का मैथमेटिक्स का इसमें सीरियल नंबर दिया होगा, एक से लेकर के तीस तक सीरियल नंबर, और थर्टी वन से लेकर के सिक्सटी फोर तक फिजिक्स में, ठीक है ना। डेट क्या रहेगी, ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी फोर। इसी तरीके से मैथमेटिक्स में सीरियल नंबर वन से लेकर के थर्टी फाइव तक और छब्बीस को भी serial number thirty thirty six लेकर के सेवेंटी एट तक, ऐसे होगा।
ये देखिए लास्ट में आप एक बार देख लीजिए इंस्ट्रक्शन, यहाँ से आप देख सकते हैं। ये देखिए योग का है, ये एजुकेशन का है, ये लॉ का है। इसी तरीके से इस इस वाले में फोर्थ वाले में आर्ट भी है, आर्ट के साथ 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 होम साइंस भी है, कॉमर्स भी है और लाइफ साइंस भी है, ठीक है। इसमें फैकल्टी ऑफ मैनेजमेंट में आपका साइंस वालों का भी है और मैनेजमेंट वालों का भी है, ठीक है। इसी तरीके से रिवाइज नोटिफिकेशन में इसमें ना, नाम मेंशन करा गया है। और जो कुछ लोगों को नहीं मिल पा रहा था कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, तो ये देखिए ये एट्थ वाला है, कंसर्न लेटर यहाँ से डाउनलोड कर लेना, है ना। नाइन्थ में पीएचडी एग्जामिनर कैंडिडेट्स के लिए, मतलब जो, जो परीक्षा नहीं दिए थे उनके लिए है ये। और जो भी एग्जाम एग्जामिनर कैंडिडेट है, मतलब जिन्हें छूट मिली थी, वो चाहे तो फर्स्ट डे ही जा सकते हैं, उनका नाम बहुत पहले ही है, है ना। चाहे तो जिस दिन चाहे उस दिन जा सकते हैं वो, ठीक है। इसी तरीके से आप देख सकते हैं। And thank you.